सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं उसके अंदर आप अपने मोबाइल को जब भी यूज़ कर रहे होते हैं तो आपको एक एरर देखने को मिलता है, एक बग देखने को मिलता है, system ui has stopped. आप कोई भी काम कर रहे हो, कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो तो बार बार आपको ये एरर देखने को मिलेगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप अपने मोबाइल को अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते हैं, किसी भी टाइम ये बग जो है आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, ऐप इन्फो, क्लोज ऐप। यहाँ पर आप क्लोज ऐप कर देते हैं, फिर से थोड़े टाइम बाद ये बग आपको शो होने लगता है आपकी स्क्रीन पर। अगर आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है आपके एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, पाँच से छः सॉल्यूशंस बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला काम, आपको अपना पावर बटन दबाना है और अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है या पावर ऑन ऑफ कर लेना है। देन उसके बाद सेकंड काम करना है, सेटिंग में आइएगा, ऐप्स पर आइएगा, मैनेज ऐप्स पर आइएगा, सर्च बार में आपको सर्च करना होगा प्ले स्टोर। तो यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर आ चुका है, इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ से स्टोरेज पर आइए और इसका क्लियर डेटा कर दीजिए। यहाँ से इसका क्लियर डेटा करने के बाद आप देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो उसके बाद क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर सेटिंग में आने के बाद सर्च बार में फिर से यहीं पर सेटिंग में सर्च करना होगा सिस्टम system ui. ये system ui आ चुका है। यहाँ से इसका आपको क्लियर कैच करना होगा। स्टोरेज पर आइएगा, क्लियर कैच और ओके कर दीजिएगा। यहाँ से इसका क्लियर कैच करने के बाद बैक आ जाना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पर आना होगा। प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं होती है देन उसके बाद यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस पर क्लिक करना है, अपडेट अवेलेबल्स आपको मिलेंगे, इस पर क्लिक करिएगा और जितनी भी अपडेट्स आई होंगी, जितनी भी एप्लीकेशंस की अपडेट्स आई होंगी, आपको यहाँ से सभी एप्लीकेशंस को अपडेट कर लेना है। गाइस आप देख सकते हैं बहुत सारी एप्लीकेशंस का अपडेट है, तो यहाँ से अपडेट ऑल पर क्लिक करके सभी एप्लीकेशंस को अपडेट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। अब देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो प्ले स्टोर में आने के बाद फिर से आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। देन नीचे सेटिंग पर आपको देखने को मिलेगा, सेटिंग पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर अबाउट में आना है आपको, नीचे सबसे अबाउट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए। देन सबसे नीचे आपको प्ले स्टोर वर्जन देखने को मिल रहा है और उसके नीचे लिखा है अपडेट प्ले स्टोर। तो यहाँ पर अपडेट प्ले स्टोर पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Google Play Store is up to date. अगर आपका Google Play Store up to date नहीं है, अपडेट नहीं है, तो यहाँ पर होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपका अपडेट है तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व ऑलरेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर वर्जन को अप टू डेट रखना होगा, ये काम आपको ज़रूर से करना होगा गाइज। देन उसके बाद फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो फाइनली सेटिंग में आइएगा।
स्क्रॉल करिएगा, ऐप्स पर आइएगा, फिर से मैनेज ऐप्स पर आना है। सर्च बार में आपको प्ले सर्विस को सर्च कर लेना है। गूगल प्ले सर्विस आ चुका है, यहाँ पर ओके करिए। अब यहाँ पर सबसे नीचे आप देखने को मिलेगा अनइंस्टॉल अपडेट्स, इस पर क्लिक करिए और ओके कर दीजिए। यहाँ पर गूगल प्ले सर्विस का अनइंस्टॉल अपडेट्स करना है। देन उसके बाद आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। एक बार अपने मोबाइल को बंद करके ऑन कर लीजिएगा, ये जो बग है फिर से आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर ये सब करने के बाद भी आपको ये बग देखने को मिलता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, love you.